हेलो दोस्तो कैसे हो आप आपका मेरे चाइनल पर स्वागत है दोस्तो आज मैं ये तोरण पट्टी आपको बनाना सिखाने वाली हूँ देखिये ये तोरण पट्टी कितनी प्यारे लग रही है और इसमें मैंने तीन कलर का यहाँ पर इस्तमाल किया है और ये जितनी प्यारे लग रही है ये बनाने में बहुती आसान है यहाँ पर मैंने बहुती आसान तरीके से ये तोरण पट्टी बनाना सिखाया है ये तोरण पट्टी का वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ अगर आप मेरे चाइनल पर नए हो और अब तक आपने मेरे चाइनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चाइनल को सब्सक्राइब कीजें और साथ में जो बेल एकन है उसे दबाना मत मिलिए ताकि जो भी मैं नए वीडियो बनाओ उसकी नोटिपिकेशन सब मैं पहले आपको मिले और मेरे चाइनल पर आपको नए नए वीडियो देखने को मिले और मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा पसंद आया तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेर कीजिए चले दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं सब में पहले हम यहाँ पर दस चैन लेंगे एक, दो, तीन, चार, तार, चेन, साथ, आठ, नो, और दस यहाँ पर हमें दस चैन लेनी हैं और हम यहाँ पर तीन चैन को स्कीप करते हुए चार नमबर की चैन में हमें डबल क्रूशिया डालनी है और यहाँ से हमें हर एक चैन में डबल क्रूशिया डालनी है यहाँ पर हमें आठ डबल क्रूशिया डालनी है देखे, यहाँ पर मैंने आठ डबल क्रूशिया डालनी है अब तीन चैन लेंगे हम यहाँ पर एक, दो, तीन और इसे टर्न करते हुए सेकंड वाले चैन में हमें डबल क्रूशिया डालनी है देखे, और एक स्टीच को हमें छोड़ते हुए अगले स्टीच के अंदर हमें यहाँ पर यह दोनों स्टीच के अंदर हमें यहाँ पर चार डबल क्रूशिया डालनी है एक दो तीन चार देखे, इस तरीके से फिर से हम यहाँ पर एक स्टीच छोड़ देएंगे और अगले वाले स्टीच में हमें दो डबल क्रूशिया डालनी है देखे, तो इस तरीके से हमारे यहाँ पर आठी डबल क्रूशिया रहेंगे यहाँ पर दो, साइड में दो और साइड में इस तरब दो और बीच में चार तो हमारे ऐसे आठ डबल क्रूशिया ही रहेंगे फिर से हम यहाँ पर तीन चैन लेंगे और टन करते हुए सेकंड वाले चैन पर हम डबल क्रूशिया डालेंगे यह तोरण पट्टी बहुत ही सिंपल तरीके से मैं यहाँ पर बनाना दिखा रही हूँ देखें अब यह दो यह जो चार डबल क्रूशिया है तो हमें यह चार डबल क्रूशिया की बीच में से फिर से चार डबल क्रूशिया बनानी है एक दो तिन और चार देखें तो हमारा इस तरीके से यह डिजैन बनते हुए जाएगा देखें और हम इसी तरीके से यह तोरण पट्टी बनाते हुए जाएंगे देखें फिर से हम तीन चेन लेंगे हमें यही डिजैन रिपीट करते हुए जाना है हम अपने डोर के हिसाब से यह तोरण पट्टी बनाएंगे आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी यह तोरण पट्टी बना सकते हो आपको जितनी बड़ी बनानी है और जितनी छोटी बनानी है आप अपने हिसाब से ये तोरण पट्टी बना सकते हो यहाँ पे मैं अपने डोर के हिसाब से ये तोरण पट्टी बनाऊंगी ये इसी तरिके से ये तोरण पट्टी हमें बनाते हुए जाना है देखे यही डिजाइन आगे तक रिपिट होने वाली है तो आपको मैं यह तोरण पट्टी यहाँ पे कम्प्लीट करके दिखाती हूँ देखे दोस्तों यहाँ पे मैंने यह तोरण पट्टी बना कर रेडी कर ली है अब यहाँ पे हम फिर से जो फर्स्ट जो राउंड बनाएता हमने तो सिंपल तरीके से हमें यहाँ पे डबल क्रोशिया डालती हूए जाना है हर एक चेन के उपर देखे और यहाँ पे हम उनको कट कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा जो धागा है हमें यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे हम सेट कर लेंगे दुसरे उनके साथ में अब यहाँ पे हम अलग कलर का ओन जाइन कर लेंगे यहाँ पे में रेड कलर का ओन जाइन करूंगी देखें अब यहाँ पे हम हर एक चैन के अंदर हम डबल क्रोश्या डालती हुए जाएंगे सब में पहले हम यहाँ पे तीन चैन लेंगे देखें और हमें ग्याप में नहीं डालना है ऐसे चैन के अंदर डबल क्रोश्या डालेंगे ऐसे इस तरी के अ यहाँ ग्याप में भी यहाँ पे डबल क्रोश्या डाल सकते हो जब में पहले हम यहाँ पे देखें यहाँ पे मैंने दो डबल क्रोश्या यहां पर हमें इस तरीके से यहां पर डबल कुरुशार डालती हुए जाना है जो एक्स्ट्रा धागा है वो भी साथ में हम लेंगे देखे इस तरीके से पूरे राउन में हमने यह डबल कुरुशार डालती हुए जाना है इस तरीके से हमें पूरे राउन में हर एक ग्याप के अंदर डबल कुरुशार डाल देनी है देखे यहां पर मैं आपको यह राउन कंप्लीट करके दिखा देती हुए देखे दोस्तों यहां पर मैंने यह बॉर्डर बना कर रेडी कर लिये हैं देखिए यह कितनी प्यारी लग रही है देखे आप चाहें तो इतनी ब्रॉड में यह बॉर्डर तोरण पट्टी आप रख सकते हो या फिर यहां पर अलग से और एक कलर डाल कर आप यह बॉर्ड और चोड़ी बना सकते हो देखे यहां पर मैं और एक लाइन बना लूँगी ग्रीन कलर में इसी तरीके से जो मैंने रेड कलर में बनाया है मैं इसी तरीके से ग्रीन कलर की बॉर्डर दोनों साइड में बना लूँगी देखे यहां पर मैं ग्रीन कलर का उन यहां पर क्योंकि जो मेरा तोरन है मैंने इसी तीन कलर में यह में बनाने वाली हूँ तो इसलिए मैं यहां पर ग्रीन कलर का भी उन यहां पर तोरन पट्टी में डाल रही हूँ Shootfast thesehayers and debateESE देखे इस तरीके से यहां पर यह जो रेड़ कलर में यहां पर कंड़ कर लूँगी बात में अब यहां पर मैं तीन चेन डालूंगी एग reviewing और यह जो यहाँ पे जो ग्याप रहेगा ना, हर एक में हमें दो डबल क्रोशर डालती हुए जाना है, देखें, हर एक ग्याप में हम डबल क्रोशर डालती हुए जाएंगे, बस इतना ही करना है हमें, दोनों और से ये बॉर्डर को बना लेना है, देखें, देखें ऐसे यह दो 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 हमें डबल क्रोश्या बनाती होई जाना है देखें तो इसी तरीके से हमें यहाँ पे दो दो डबल क्रोश्या डालनी है हर एक ग्याप में देखें यह पूरे बॉर्डर में हमें बना लेनी है दो नोर से तो आपको मैं यह बॉर्डर बना कर दिखा देती हूँ देखें दोस्तों यह तोरन पट्टी बनकर रेडी हो गई है यहाँ पे यलो रेड और ग्रीन कलर का कॉंबिनेशन देख सकते हो आप कितना अच्छा लग रहा है और इसी कॉंबिनेशन में यहाँ पे तोरन की डिजाइन बनाने वाली हूँ देखें यह तोरन पट्टी आप यह सिंगल कलर में भी यह तोरन पट्टी बना सकते हो लेकिन यह मल्टी कलर में यह अच्छी लगती है यह डिजाइन तो यह इसकी डिजाइन यहाँ पे समझ में आ जाती है देखें और इसका जो फरक है सीधा और उल्टा कुन सा है तो आप देख सकते हो ये जो है ये साइड ये सीधी साइड है और ये जो साइड है यो ये पीचे की साइड है देख ले यहाँ पर जो बॉर्डर है ये स्पष्ट रूप में यहाँ पर दिखाई देती है यहाँ पर बॉर्डर दिखती नहीं है तो ये पीचे की साइड है देखे दोस्तों मेरी ये तोरण पट्टी बन कर रेड़ी हो गई है दोस्तों आपको ये तोरण पट्टी अच्छी लगी और मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा पसंद आया है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे और अब तक आपने मेरे चाइनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चाइनल को सब्सक्राइब कीजे और साथ में जो बेल एकन है उसे दबाना मत भूलिए ताकि जो भी मैं नए नए वीडियो बनाओ उसकी नोटिफिकेशन सब में पहले आपको मिले और मेरे चाइनल पर आपको क्रोचेट के नहीने आइडियाद देखने को मिले तो आगले वीडियो में मैं आपको तोरण बनाना सिखाऊंगी उससे पहले भी मैं एक डिजाइन बनाकर आपको दिखाने वाली हो उसका वीडियो भी में बहुत जल्दी अपलोड कर दूँगी देखें ठैंक यू